जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं नई कविता से संबंधित महत्वपूर्ण रचनाएं। अभी तक दोस्तों हमने आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, है ना, आधुनिक काल में भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और अब हम पढ़ने वाले हैं नई कविताएं की, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे। जिन भी साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये वीडियो। और दोस्तों जो भी साथी अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो nine zero nine eight six zero nine two nine one, ठीक है, इस नंबर से आप जुड़ सकते हैं और वीडियो को लाइक और शेयर आपको अवश्य करना है, ठीक है। आज का दोस्तों आपका पहला प्रश्न है कि सीढ़ियों पर धूप में के रचनाकार कौन है। चार विकल्प हैं आपके पास, दो सेकंड में उत्तर आपको बताना होता है। और मैंने आपको कई बार याद करवाया है दोस्तों कि बोले सर सीढ़ियों पर धूप में क्यों खड़े हो, तो कहा कि मैं खड़ा हूं, मेरी तो रघुवीर सहाय करते हैं। क्या करते हैं? रघुवीर सहाय करते, मैं सीढ़ियों पर धूप में खड़ा हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मेरी तो रघुवीर सहाय करते हैं। तो इसके रचनाकार कौन होंगे? रघुवीर सहाय करते हैं। बोले सीढ़ियों पर धूप में खड़े हैं तो रघुवीर सहाय करते हैं, तो रघुवीर सहाय की रचना हो जाएगी, यानी आ नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका संशय की एक रात के रचनाकार कौन है। कई बार एग्जाम में पूछी गई दोस्तों। चार विकल्प दो सेकंड में आपको उत्तर करके चयन करके बताना है। फिर मैं आपको बता देता हूं कि संशय की एक रात में, संशय की एक रात में नरेश मेहता आए, संशय की एक रात में नरेश मेहता आए, ये आपकी ट्रिक है याद करने की। तो संशय की एक रात ये नरेश मेहता की रचना हो जाएगी, यानी कि आपका जो विकल्प नंबर सी है वो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। संशय की एक रात में नरेश मेहता आए, ठीक है, सी नंबर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आप दोस्तों हम तुम के रचनाकार कौन है। हम तुम, चार विकल्प हैं, चार में से आपको चयन करना है। और मैं आपको बता दूं, एक गाना सुन, आपने सुना होगा, हम तुम एक एक कमरे में बंद हों, सुना है ना। तो दोस्तों क्या कुंवर लोग, आजकल के जो कुंवर लोग हैं, कुंवर, वो चाहते हैं कि हम तुम एक कमरे में बंद हों। तो यहाँ पर रचना है आपकी हम तुम, और कौन चाहते हैं? कुंवर लोग, तो कुंवर नारायण की हो जाएगी, कुंवर नारायण, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। याद करने का माध्यम है, ठीक है, कि आपको याद रहे, तो डी नंबर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट दोस्तों संसद से सड़क तक के रचनाकार कौन है। बोले सर संसद से सड़क तक धूल ही धूल मिलेगी, धूल मिलेगी, क्या मिलेगी? धूल मिलेगी, तो धूमिल, धूल मिल, इस प्रकार से धूल मिल, संसद से सड़क तक धूल मिल, तो धूमिल की रचना है सुदामा पांडे धूमिल की, है ना। बोले सर संसद से सड़क तक धूल ही धूल मिलेगी, धूल मिल, धूमिल, ठीक है, धूमिल साहब, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा, धूमिल साहब हो जाएंगे इसके। अगला है मृग और तृष्णा के रचनाकार कौन है। चार विकल्प हैं दोस्तों। मृग की तृष्णा किसे हो गई थी?
बोले भगवान श्री राम को हरि को, है ना, उसे हरि बोलेंगे उन्हें, उन्हें मृग की तृष्णा हो गई, वो मृग के पीछे पीछे भाग रहे थे। चित्र में देखो तो मृग तृष्णा हो गई थी हरि को, भगवान को, श्री राम को, है ना, तो हरि को हो गई तो हरि नारायण व्यास, हरि नारायण व्यास, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। बोले हरि को क्या हो गई थी? मृग की तृष्णा। तो हरिनारायण व्यास की ये रचना है, बहुत ही बढ़िया रचना मानी जाती है और पूछी भी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है सूर्य का स्वागत के रचनाकार कौन है? चार विकल्प हैं दोस्तों, आपको उत्तर बताना है। इससे पहले कि अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो जरूर बताना है। सूर्य का स्वागत कौन कर रहा है? रवि, रघुवीर सहाय, दुष्यंत कुमार, सुदामा पांडे धूमिल। ये दुष्यंत कुमार दो जगह है, तो आप दो में से एक कौन कोई भी उत्तर बता देंगे कि सर सूर्य का स्वागत दुष्यंत कुमार करेंगे। कौन करेंगे सूर्य का स्वागत? दुष्यंत कुमार, ठीक है। दोस्तों जो भी साथी ज्वाइन मेंबर बनना चाहते हैं चैनल के, वो ज्वाइन मेंबर बन सकते हैं और ज्वाइन व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं, ठीक है। वहां पर आपको पीडीएफ आदि स्टडी मटेरियल प्रेषित किया जाता है। आपका कमेंट जो है सबसे ज़्यादा हाईलाइट होते हैं, आपको तिरंगा इमोजी भी दिया जाता है, ठीक है। तो सूर्य का स्वागत दुष्यंत कुमार की रचना हो जाएगी। जागते रहो के रचनाकार कौन है? आपने देखा होगा भारत में जो पहरा देते हैं वो कहते हैं जागते रहो, कहां पर? भारत में। तो कौन होंगे? भारत भूषण अग्रवाल। बोले सर भारत में जो पहरा देते हैं वो बोलते हैं जागते रहो, कहां पर? भारत में। तो भारत भूषण अग्रवाल, अग्रवाल की रचना होगी कौन सी? जागते रहो, ठीक है। अब आपसे कभी पूछा जाएगा कि जागते रहो की रचनाकार कौन है, आप बोलना कि जागते रहो पहरा देते हैं भारत में, है ना, तो ये बोलते हैं जागते रहो, ठीक है, इस प्रकार से। अगला है आत्महत्या के विरुद्ध के रचनाकार कौन है? आत्महत्या के विरुद्ध, तो दोस्तों आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय नहीं करेंगे, है ना, सहाय रघुवीर सहाय। बोले आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय करते हैं, आत्महत्या के पक्ष में नहीं करते, ठीक है। तो आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय की रचना है, यानी कि आपका जो ए नंबर है वो इसको याद रख लेना, ए नंबर, ठीक है। आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय, ठीक है, आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय। धूप में, है ना, सीढ़ियों पर धूप में रघुवीर सहाय, इनको याद करेंगे, ये पूछी जाती रचना। परिवेश के रचनाकार कौन है? दोस्तों आपने प्राचीन काल में पढ़ा होगा कि राजा महाराजाओं के पास कुंवर होते थे, बोले कुंवर हुए हैं, है ना, कुंवर हुए हैं, तो वो कुंवर को बहुत अच्छा परिवेश देते थे। क्या देते थे? परिवेश। किसको? कुंवर को। कुंवर को राजा महाराजा परिवेश देते थे, तो रचना परिवेश किसकी हो जाएगी? किसकी होगी? कुंवर नारायण की। किसकी? कुंवर नारायण की, यानी कि आपका जो विकल्प नंबर ए है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बोले कुंवर का परिवेश, कुंवर का परिवेश, ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। अगला है दोस्तों मछली घर के रचनाकार कौन है? आपने पढ़ा होगा पहले कि बोले मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। बच्चे पढ़ते ना, अपन ने भी पढ़ा है बहुत। और मछली की रचना, मछली घर के जो रचनाकार हैं, और इसको याद करने की ट्रिक है, मछली घर में विजय देव पकड़े गए। कौन पकड़े गए? विजय देव पकड़े गए। तो मछली घर रचना हो जाएगी विजय देव नारायण शाही। मछली घर में विजय देव पकड़े गए तो विजय देव नारायण शाही, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, डी नंबर। अगला है दोस्तों आपको चांदनी और चुनर की रचनाकार कौन है? दो सेकंड में आपको उत्तर बताना है और इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कौन है चांदनी और चुनर? शकुंत माथुर। शकुंत माथुर यानी कि शकुंत माथुर ने चांदनी की चुनर ओढ़ी। किसने? शकुंत माथुर ने चांदनी की चुनर ओढ़ी। तो चांदनी और चुनर की रचनाकार होंगे शकुंत माथुर। इस प्रकार से याद रखेंगे। क्या बोलोगे अब कि शकुंत माथुर ने चांदनी की चुनर ओढ़ी। ठीक है, इस प्रकार से। नेक्स्ट है नाव के पांव के रचनाकार कौन है? दोस्तों आपने देखे नाव के पांव? बोले सर नहीं देखे। तो ये किसने काट दिए? जगदीश ने। कोई जगदीश नाम का लड़का है, उसने नाव के पांव काट दिए। बोले सर जगदीश ने नाव के पांव काट दिए, तो क्या हो जाएंगे? नाव के पांव के रचनाकार होंगे जगदीश गुप्त। कौन होंगे? जगदीश गुप्त। किसने काट दिए नाव के पांव? जगदीश ने। ठीक है, तो नाव के पांव रचना किसकी होगी? जगदीश गुप्त की हो जाएगी, यानी सा नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, मुक्ति प्रसंग कंकावती के रचनाकार कौन है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। और मुक्ति प्रसंग और कंकावती ये दो रचनाएं हैं, और ये दो रचनाएं किसकी हैं? तो वो हैं राजकमल चौधरी। राजकमल चौधरी की मुक्ति का प्रसंग कंकावती से पूछो, है ना। राजकमल की मुक्ति का प्रसंग किससे पूछो? कंकावती से। तो राजकमल से हो जाएगा आपका राजकमल चौधरी, मुक्ति से हो जाएगा मुक्ति प्रसंग, कंकावती से कंकावती। तो राजकमल की मुक्ति का जो प्रसंग है वो किससे पूछो? कंकावती से पूछो। मुक्ति का प्रसंग कंकावती से पूछो। किसकी? राजकमल की। ठीक है, तो राजकमल चौधरी। अगला है दोस्तों बांसुरी जल गई की रचनाकार कौन है? बांसुरी जल गई और जलकर क्या हो जाएगी? धूल में मिल गई। बांसुरी जल गई और धूल में मिल गई, तो कौन होंगे रचनाकार? धूल में मिल गई तो धूमिल, है ना, धू में मिल, बांसुरी जल गई धूल में मिल गई तो धूमिल। याद रख लेना इस प्रकार से। बोले सर बांसुरी जल गई धूल में मिल गई, यानी कि धूमिल, पांडे धूमिल। ठीक है, संसद से सड़क तक धूमिल ही धू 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 ही मिलेगी, धूमिल। संसद से सड़क तक धूमिल, बांसुरी जल गई धू में मिल गई, है ना, तो धूमिल, इस प्रकार से। अगला देखो अनुपस्थित लोग के रचनाकार कौन है? अनुपस्थित लोग, आपको पता है दोस्तों भारत के लोग बहुत अनुपस्थित होते हैं। आज के वीडियो में भी बहुत सारे लोग भारत के जो हैं अपने वो सब अनुपस्थित हैं, है ना। तो अनुपस्थित लोग कहाँ के होते हैं? भारत के वो होते हैं सर, तो भारत भूषण अग्रवाल, भारत भूषण अग्रवाल, है ना, क्योंकि भारत के लोग क्या होते हैं? अनुपस्थित होते हैं, तो भारत से भारत भूषण अग्रवाल की रचना हो जाएगी अनुपस्थित लोग। ठीक है, अगला है दोस्तों उठे बादल झुके बादल।
उठे बादल और झुके बादल का हमें क्या नापना है? व्यास। उठे बादल और झुके बादल का व्यास नापना है, तो इसके रचनाकार कौन होंगे? हरि नारायण व्यास। अब मैं आपसे कहूंगा कि उठे बादल और झुके बादल का व्यास नाप कराओ, तो आप व्यास नाप कराओगे, बोले सर हरि नारायण व्यास, उठे बादल झुके बादल, ठीक है, इस प्रकार से। और उत्तर आपका हो जाएगा विकल्प नंबर सी और सा नंबर आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगला है कुआनो नदी के रचनाकार कौन है? कुंवर नारायण, दुष्यंत कुमार, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना या फिर भारत भूषण अग्रवाल। कुआनो नदी, कुआं और नदी का क्या करके आओ? सर्वे करके आओ। मैंने कहा कि अपने क्षेत्र में, अपने राज्य में कितने कुआं हैं, कितनी नदी हैं, सर्वे करके आओ। तो कुआनो नदी किसकी हो जाएगी? सर्वे करके आओ तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। काठ की घंटियां, है ना, खूंटियों पर टंगे लोग, जंगल का दर्द और कुआनो नदी, ये पूछी जाती हमेशा, इनको याद रख लेना है। तो है ना, कौन कौन सा? जंगल का दर्द, काठ की घंटियां, ठीक है, और एक और है दोस्तों खूंटियों पर टंगे लोग। ये रचनाएं हमेशा आती हैं सर्वेश्वर दयाल सकनी की। बकरी भी इन्हीं की है दोस्तों, एक बकरी रचना है, बकरी, ठीक है। माया दर्पण के रचनाकार कौन है? कुंवर नारायण, दुष्यंत कुमार, श्रीकांत वर्मा या फिर भारत भूषण अग्रवाल। माया दर्पण है ना, बोले सर माया के दर्पण में श्रीकांत वर्मा बन गए, है ना, माया के दर्पण में श्रीकांत वर्मा बन गए, याद रख लेना है आप। माया के दर्पण में श्रीकांत वर्मा बन गए, वर्मा बन गए तो श्रीकांत वर्मा की रचना हो जाएगी कौन सी? माया दर्पण। माया के दर्पण में श्रीकांत वर्मा बन गए, ठीक है, इस प्रकार से। अगला है मिट्टी की बारात के रचनाकार कौन है? दोस्तों यहाँ पर जो विकल्प दिए हैं इन विकल्प के अनुसार बताना है, नहीं तो अमृतलाल लांगर की भी रचना मिट्टी की बारात, ए सॉरी शिवमंगल सिंह सुमन की रचना भी मिट्टी की बारात है। और मिट्टी की बारात किसकी है? त्रिलोचन, त्रिलोचन की है। और त्रिलोचन आपको पता है शंकर जी को त्रिनेत्र कहा जाता है, त्रिनेत्र जिनके तीन लोचन हैं उन्हें त्रिनेत्र भी कहा जाता है। और शिव भी आता है, शिव तो शिव से शिवमंगल सिंह सुमन की है मिट्टी की बारात, और यहाँ पर त्रिलोचन आ रहा है तो त्रिलोचन की भी मिट्टी की बारात है, इसको याद रख लेंगे, यानी कि आपका सा नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब अगला दोस्तों बोलने दो चीड़ को, बोलने दो चीड़ को, ये कौन बोलेगा? कौन बोलेगा? कोई भिखारी बोलेगा कि राजा बोलेगा? है ना, राजा कुर्सी पर बैठता है ऊंचे और बोलता है कि बोलने दो चीड़ को, बोलने दो चीड़ को, तो बोलने दो चीड़ को बोला है नरेश। कौन बोला है? नरेश बोल रहा है, तो नरेश मेहता, है ना, कोई नरेश है और वो बोल रहा है कुर्सी पर, ऊंची कुर्सी पर बैठा है, बोल रहा है बोलने दो चीड़ को, नरेश मेहता, बोलने दो चीड़ को, नरेश मेहता, और सा नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है एक पतंग अनंत में की रचनाकार कौन है? एक पतंग अनंत में और दोस्तों आपको पता है कि जो वाजपेयी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, वो भी एक कैसे थे, एक पतंग थे, है ना। पूरे भारत में उनका क्या था, वर्चस्व था, पूरे विश्व में था, ठीक है। और इन्होंने संयुक्त राष्ट्र में सबसे पहले क्या हिंदी में भाषण भी दिया था। तो एक पतंग थे वाजपेयी जी जो कहाँ चले गए, अनंत में चले गए, अनंत में, ठीक है। तो एक पतंग अनंत में कौन, वाजपेयी, यानी कि अशोक वाजपेयी। और सा नंबर आपका बिल्कुल सही होगा, अशोक वाजपेयी। ज्ञात से अज्ञात की ओर हम याद करते हैं, पढ़ते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अगला जो आपको प्रश्न है जिसका उत्तर आपको बताना है, कागज के फूल किसकी रचना है? कुंवर नारायण की, दुष्यंत कुमार की, अशोक वाजपेयी या फिर भारत भूषण अग्रवाल की। ये चार रचनाएं हैं, चार विकल्प हैं, इनमें से आपको चयन करके बताना है कि ये रचना किसकी है। ये विकल्प दोस्तों आपको कमेंट में करना है। जितने भी साथी देख रहे हैं सभी को ये चैलेंज प्रश्न का उत्तर बताना बहुत अनिवार्य है, ठीक है। और दोस्तों आपको वीडियो को लाइक करना है और ज्वाइन मेंबर अवश्य बनना है। जो बन सकते हैं वो ज्वाइन मेंबर जरूर बने, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और जो भी साथी अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़ पाए हैं वो nine zero nine eight six zero nine two nine one इससे आपको जरूर जुड़ना है, ठीक है। और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करना है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।